Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम ugc net paper 1 के लिए करंट अफेयर डिस्कस करने वाले हैं। कल की वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी थी और ये पार्ट टू है करंट अफेयर का। ठीक है, तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसे ही वीडियोस आपको मिलते रहे। अगर आप हमारी पहले की वीडियोस को देखना चाहते हैं तो उसे ईजिली देख सकते हैं। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, जहां आप क्लिक करके लगभग सभी टॉपिक्स पर वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो पहला सवाल है वो ये है कि टाइकाथॉन पोर्टल का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया था? ठीक है, टाइकाथॉन पोर्टल, देखिए ये तो टाइकाथॉन है, ये एक प्रकार का कार्यक्रम था, तो इसके लिए जो है एक पोर्टल भी बनाया गया था। तो पोर्टल से संबंधित यहाँ पे सवाल पूछा गया है। तो शुभारंभ जो किया गया था वो किया गया था रमेश पोखरियाल के द्वारा और स्मृति जुबीन ईरानी, इन दोनों के द्वारा किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इनके द्वारा ही जो है इसका आरंभ किया गया था, इस पोर्टल का शुभारंभ। और मैं बता दूं कब आरंभ किया गया था, डेट आपको पता होनी चाहिए, 5 जनवरी 2021। ठीक है, 5 जनवरी 2021 को जो है ये पोर्टल शुरू किया गया। क्या उद्देश्य है ये टाइकाथॉन पोर्टल को शुरू करने का? तो उद्देश्य ये है कि ये एक प्रकार का कह सकते हैं कि हैकथॉन है, जिसमें स्कूल और कॉलेज के छात्रों तथा शिक्षकों को जो है जो विशेषज्ञ होते हैं स्टार्टअप के और जिन्हें स्टार्टअप का ज़्यादा ज्ञान होता है, उनके साथ मिलकर जो है अपने विचारों को साझा करेंगे, नए नए विचारों को सीखना, ये सब जो है उद्देश्य है टाइकाथॉन पोर्टल को प्रारंभ करने का। ठीक है, जिससे कि नए छात्र व कहें कि कॉलेज के जो छात्र होते हैं वो कुछ सीख सकें। तो इसीलिए जो है इसी उद्देश्य से इसको शुरू किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है टाइकाथॉन 2019 के विजेताओं को पुरस्कार स्वरूप कितनी राशि प्रदान की जाएगी? अब देखें, इसमें मैंने आपको बताया कि जो विशेषज्ञ होते हैं स्टार्टअप के, उनसे विचारों का आदान प्रदान होता है और फिर इसमें जो है एक प्रकार की प्रतियोगिता भी करवाई जाती है। ठीक है, तो प्रतियोगिता में जो जीतता है उसको कितना पुरस्कार दिया जाता है, ये सवाल में पूछा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 50 लाख। ठीक है, 50 लाख की राशि जो है प्रदान की जाती है। नेक्स्ट है, सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? देखिए, ये प्रवासी भारतीय दिवस पे क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसे आपको इग्नोर नहीं करना है। ठीक है ना, इस पे पूछा जाएगा और विज्ञान दिवस, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के ऊपर, तो मैं दोनों ही क्वेश्चन में आपको करा देता हूँ। तो सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन 2021 का जो आयोजन है वो हुआ था नई दिल्ली में।
ठीक है, नई दिल्ली में। और थीम क्या थी इस बार की? तो आपको थीम याद रखनी है। इस बार की थीम थी आत्मनिर्भर भारत में योगदान। क्या थी? आत्मनिर्भर भारत में योगदान। ठीक है, और उद्घाटन किसने किया था? उद्घाटन इस बार किया था प्रधानमंत्री ने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। ठीक है, और कब हुआ था? तो कब हुआ था तो आपको याद रखना है 9 जनवरी, 9 जनवरी 2021 को जो है ये सम्मेलन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा floating solar plant, floating solar plant कहाँ निर्माण किया जाएगा? कहाँ निर्माण किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, मध्य प्रदेश में। और अगर आपसे पूछ लें मध्य प्रदेश में कहाँ, तो मध्य प्रदेश में खांडवा में। ठीक है, खांडवा में। खांडवा कहाँ है? ये नर्मदा नदी के किनारे है। ठीक है, और जो सहयोगी संस्था है, यानी कि जिसके सहयोग से ये फ्लोटिंग सोलर प्लांट बनाया जा रहा है, वो है आईएफसी और डब्ल्यूबी यानी कि वर्ल्ड बैंक। आईएफसी का पूरा नाम हो जाएगा यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, ठीक है, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन और वर्ल्ड बैंक। इनकी सहायता से जो है ये विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट जो है लगाया जा रहा है। ठीक है, ये आपके पीपल एंड एनवायरनमेंट के करंट अफेयर से रिलेट हो गया है। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको इसमें याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूजीसी द्वारा 15 मार्च 2021 को किस डिग्री को उत्तर स्नातक की श्रेणी में शामिल किया गया है? ठीक है ना, या किया गया है। तो देखिए अब ये उत्तर स्नातक डिग्री यहाँ पे बात की जा रही है पोस्ट ग्रेजुएशन की। ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन की। तो पोस्ट ग्रेजुएशन में ये तीन डिग्रियां अब और शामिल कर दी गई हैं यूजीसी के अनुसार। अब ये तीन डिग्रियां जो होंगी ये भी पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री कहलाएंगी। अब ये जो स्टूडेंट्स होंगे, यानी कि जिस स्टूडेंट ने सीए कर रखा है, सीएस कर रखा है, तो वो भी अब जो है नेट जैसे एग्जाम्स को दे सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सीए, सीए का मतलब है यहाँ पर चार्टेड अकाउंटेंट, ठीक है, सीएस का मतलब है यहाँ पर कंपनी सेक्रेटरी, और आईसीडब्ल्यूए का यहाँ पर पूरा फुल फॉर्म हो जाएगा cost and work accountant accounts. ठीक है ना, cost and work account. तो ये चीज़ जो है आपको याद रखना है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। इन सभी को, इन सभी डिग्रियों को जो है अब पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री में शामिल कर लिया गया है। ठीक है, तो इससे होगा क्या, इससे होगा ये कि जो नेट की परीक्षा होती थी इसमें कंपटीशन और हाई हो जाएगा। ठीक है, ऑलरेडी इतने सारे सब्जेक्ट थे, अब ये तीन जो और डिग्रियां हैं इसको भी जो है पोस्ट ग्रेजुएशन में डाल दिया गया, तो कहीं ना कहीं कंपटीशन और टफ हो जाएगा। अच्छा, यहाँ से कुछ और बेसिक मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि यूजीसी, यूजीसी के बारे में आपको मैं कुछ पॉइंट्स यहाँ पे बता देता हूँ जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, यूजीसी की अगर हम बात करें तो यूजीसी की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ छप्पन में, 1956 में। और ये जो यूजीसी है ना, ये शिक्षा मंत्रालय के अधीन रहता है। ठीक है ना, शिक्षा मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। और इसके छः केंद्र हैं, यानी छः सेंटर्स हैं टोटल। ठीक है, और छः सेंटर और एक हेडक्वार्टर। हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये न्यू दिल्ली में है। तो ये छः सेंटर जो मैंने आपको बताया, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कहाँ पर जो है यूजीसी का सेंटर नहीं है। तो आपको नाम बता देता हूँ छः के छः के। तो छः के छः हैं। पहला तो हैदराबाद, ठीक है, और दूसरा पुणे, तीसरा है भोपाल में, चौथा है कोलकाता में, पांचवा है गुवाहाटी में, छठा है बेंगलोर में। ठीक है ना, ये रीजनल सेंटर्स हैं किसके? यूजीसी के। हेड ऑफिस कहाँ है इसका, हेडक्वार्टर? तो वो है नई दिल्ली में। ठीक है, और इसका मोटो क्या है? मोटो से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसका मोटो है ज्ञान विज्ञान विमुक्ते। क्या है? ज्ञान विज्ञान विमुक्ते। ठीक है, ज्ञान विज्ञान विमुक्ते। चेयरमैन कौन है इसके? ठीक है ना, चेयरमैन कौन है? सी चेयरमैन, तो चेयरमैन की अगर हम बात करें तो वो हैं डीपी सिंह। डीपी सिंह, अच्छा एक मिनट, डीपी सिंह इसके जो हैं चेयरमैन हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अब। तो इतने पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो पाठशाला कार्यक्रम किस राज्य द्वा-, सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया? ठीक है ना, रेडियो पाठशाला प्रोग्राम। तो रेडियो पाठशाला प्रोग्राम जो है ये शुरू किया गया है उड़ीसा सरकार के द्वारा। ठीक है, उड़ीसा सरकार के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रेडियो पाठशाला कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ? अब यहाँ पे कब हुआ भी पूछ रहा है इसमें, तो सही आंसर हो जाएगा 28 सितंबर को। 28 सितंबर को जो है इस कार्यक्रम का प्रारंभ किया गया। क्या इस कार्यक्रम में, वो मैं बता देता हूँ। पहली से लेकर के आठवीं तक के जो छात्र होंगे, आठवीं कक्षा के जो छात्र होंगे अब उन्हें जो है रेडियो के थ्रू पढ़ाया जाएगा उड़ीसा में। ठीक है, ऐसा क्यों किया जा रहा है? क्योंकि कोरोना महामारी के कारण जो है शिक्षा प्रभावित हुई है, तो आगे और प्रभावित ना हो इस कारण ये निर्णय जो है लिया गया है। और ये सारा कार्य किया जाएगा राज्य शिक्षा विभाग के द्वारा, राज्य शिक्षा विभाग के द्वारा। ठीक है, उसके तहत होगा ये कि सप्ताह में सात दिन में पाँच दिन जो होगी वो क्लास होगी और प्रत्येक दिन जो है पंद्रह मिनट की क्लास रखी जाएगी। ठीक है, पंद्रह मिनट की क्लास होगी, सात दिन में पाँच दिन क्लास होगी और हर एक दिन पंद्रह मिनट की क्लास होगी। कहाँ पर होगी? तो रेडियो पे होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indira Gandhi national open university कब प्रारंभ हुई थी? यहाँ पे होगा, ठीक है ना, हुई थी या हुआ था, कोई बात नहीं। तो सही आंसर जो है इसका वो है ऑप्शन नंबर बी, सितंबर 1985 में। सितंबर 1985 में इसकी स्थापना हुई थी। ये एक प्रकार की सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। ठीक है, इसके टोटल जो रीजनल सेंटर्स हैं वो है 67। ठीक है, और चांसलर कौन है? एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उसका चांसलर जो होता है वो होता है भारत का प्रेसिडेंट। ठीक है, तो इसके वीसी कौन हो गए? इसके वीसी हो गए रामनाथ कोविंद। ठीक है, अगर आपको ऑप्शन में प्रेसिडेंट दिया हो तो आप प्रेसिडेंट ही टिक करेंगे, लेकिन अगर आपसे पूछ ले, सॉरी वीसी नहीं चांसलर की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, वीसी अगर पूछ ले आपसे तो वीसी हैं इसके नागेश्वर राव। ठीक है, नागेश्वर राव। तो पूरे जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उन सब का जो चांसलर होता है वो भारत का प्रेसिडेंट होता है। तो इस समय कौन है? तो रामनाथ कोविंद। तो रामनाथ कोविंद जो है वो Indira Gandhi national open university के चांसलर हैं। वाइस चांसलर हैं, चांसलर हैं नागेश्वर राव। चलिए आप मुझे कमेंट में बताइए कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर कौन है इस समय, वाइस चांसलर कौन है? तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.